नमस्कार, मैं हूँ लीला। स्वागत है आपका हमारे चैनल में। आज का विषय है दीपावली की पूजा के बाद पूजा सामग्री का हम क्या करें। सबसे पहले तो देखिए, दिवाली की शाम को हम लक्ष्मी पूजा करते हैं, जो हम भोग प्रसाद अर्पित करते हैं। पूजा के बाद उस भोग प्रसाद को आप उठा सकते हैं और भोग प्रसाद को उठाने के बाद आप उसे ग्रहण भी कर सकते हैं। बस इतना ध्यान रखें कि पूजा के बाद हमें पूरा प्रसाद पूरा प्रसाद चौकी से नहीं हटाना होता है। एक कटोरी में थोड़ा सा प्रसाद और जल अवश्य, जल का पात्र आप अवश्य रखें। शास्त्रों के अनुसार रात को माँ लक्ष्मी माँ लक्ष्मी विचरण करती है। पूरा प्रसाद वहाँ से हम हटा लेंगे तो माँ लक्ष्मी के आगमन पर माँ लक्ष्मी के लिए प्रसाद नहीं बचेगा। इसलिए आप पूरा प्रसाद ना हटाएं, उसके लिए थोड़ा सा आप कटोरी में प्रसाद और एक जल का पात्र आप अवश्य रखें। शाम की पूजा के बाद ना तो आप कलश हटाएं और ना ही आप चौकी को हटाएं। शाम की पूजा के बाद एक दीपक आप पूरी रात जलता हुआ ही रखें और अगली सुबह जब दीपक ठंडा हो जाए तो कोई दिक्कत नहीं, अगली सुबह आप स्नान करें, शुद्ध वस्त्र पहने। उसके बाद आपने उसके बाद आपने जिन देवी देवताओं की पूजा आप रात के समय रात के समय की थी, उन देवी देवताओं की पूजा एक बार फिर सुबह के समय भी आपको करनी होगी। भगवान को स्नान भी कराना होगा, धूप दीप भी दिखाना होगा और भोग प्रसाद भी अर्पित करना होगा। उसके बाद ही आप विसर्जन की विधि शुरू कर सकते हैं। अब करें आप विसर्जन। विसर्जन करते समय सबसे पहले आप अपने हाथ में थोड़ा सा अक्षत ले लें और भगवान से प्रार्थना करें कि मैंने दिवाली पूजा में आपका आह्वान किया था, मेरी दिवाली पूजा अच्छे से संपन्न हो चुकी है और माँ लक्ष्मी और गणेश जी को छोड़कर आप सभी अपने धाम को पधारें। ऐसा बोलकर अक्षत ज़मीन पर छोड़ दें। उसके बाद आप कलश को और चौकी को ला सकते हैं। उसके बाद माँ को आपने जो फूल माला अर्पित की थी उसे आप विसर्जन कर सकते हैं। जो आपने कलश के नीचे चावल रखे थे वो आप पक्षियों को डाल सकते हैं। अगर आपने माँ लक्ष्मी जी के सामने धातु का दीपक जलाया है तो आप उसे फिर से यूज़ कर सकते हैं। अगर आपने मिट्टी के दीपक जलाए हैं, पाँच, ग्यारह, इक्कीस, जितने भी आपने जलाए हैं, वो आप पूजा के बाद उन्हें आप विसर्जन कर सकते हैं। उसके बाद धातु की मूर्ति सोना, चांदी, पीतल की अगर मूर्ति है आपके पास, उसकी पूजा की है तो आप उसे पूजा स्थान पर रखें और उनकी आप विधिवत पूजा करें। अगर आपने नई मिट्टी की मूर्ति लाकर पूजा की है तो आप उसे विसर्जन ना करें, क्योंकि अभी अभी तो आपने उनकी पूजा की है, एक रात पहले तो आपने उनकी पूजा की है, उन्हें आप विसर्जन ना करें। ऐसी गलती आप भूल कर भी ना करें। अगर आपके पास पहली वाली मूर्ति है तो उसे आप विसर्जन कर सकते हैं। जो आप नई मूर्ति लाते हैं तो आप उसे अपनी पूजा घर में रख सकते हैं और डेली पूजा करें। उनके ऊपर जो आपने लाल कपड़ा बिछाया है उसको आप ब्राह्मण को भी दे सकते हैं या फिर आप उन्हें फिर से पूजा में इस्तेमाल कर सकते हैं। जो आपने माँ लक्ष्मी को श्रृंगार का सामान अर्पित किया था, वो सामान आपने वो, वो सामान आपके घर में सुहागन महिला ने ही यूज़ करना होता है, उसे आप किसी को बाहर में बाहर किसी को ना दें। वो सामान आप अपने ब्लड रिलेशन में तो दे सकते हैं, परंतु आप उसे बाहर किसी को भी ना दें। जो आपने दक्षिणा अर्पित की है वो आप मंदिर में दे सकते हैं या किसी ज़रूरतमंद को दे सकते हैं। जो कलश के नीचे चावल रखे थे वो आप पक्षियों को डाल सकते हैं। पार जो आपने कलश में सुपारी सुपारी और हल्दी की गांठ डाली थी वो आप विसर्जित कर सकते हैं। जो आपने कलश के ऊपर नारियल रखा था वो आप नारियल को या तो आप मेन गेट पर नारियल को लाल कपड़े में लपेट कर टांग सकते हैं या फिर आप अपनी किचन के द्वार पर भी टांग टांग सकते हैं। एक साल के लिए आप इसी तरह रहने दें और अगले साल आप अगले साल उस नारियल को आप उतार सकते हैं और नया वाला नारियल आप वहाँ पर टांग सकते हैं। आप चाहें तो नारियल को विसर्जन भी कर सकते हैं, आप चाहें तो घर में प्रसाद के रूप में बांट सकते हैं, जैसी आपकी इच्छा हो वैसा आप कर सकते हैं। जो कलश के अंदर जल था उसे आप अपने घर के कोने कोने में छिड़ सक छिड़क सकते हैं और बाथरूम वगैरह को छोड़कर बचा हुआ जल आप किसी पेड़ पौधे में डाल सकते हैं। जो आपने माँ लक्ष्मी जी के सामने भोग प्रसाद रखा था और जल का पात्र रखा था, भोग प्रसाद तो आप खा सकते हैं, ग्रहण कर सकते हैं, और जो जल का पात्र था वो आप सूर्य देव को जल अर्पित कर सकते हैं या फिर आप किसी पेड़ पौधे में भी डाल सकते हैं। जो आपने कलश के अंदर अशोक के पत्ते या फिर आम के पत्ते लगाए हैं वो भी आप विसर्जित कर सकते हैं। जन विसर्जन आप अपने घर पर ही करें। वीडियो अच्छी लगी हो तो लाइक कीजिए, शेयर कीजिए, सब्सक्राइब कीजिए। Thanks for watching this video.